नमस्कार, मैं हूं Ram Prakash Gautam और आज हम लोग बात करेंगे जीएसटी के उन सारे डेट्स का जो इंपॉर्टेंट है और फर्स्ट अक्टूबर 2022 से अप्लीकेबल हो गया है। इसमें आपको बता दूं कि ये सितंबर का महीना जो है अब जीएसटी एक्ट के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा जितना कि नवंबर का महीना हो गया है। तो आने वाला नवंबर का महीना जो है वो बहुत ही आपके लिए, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूं क्या है। एक नोटिफिकेशन नंबर अठारह बटा दो हजार बाईस जो आया है 28 सितंबर 2022 को ये नोटिफाई किया गया और इसमें कहा गया है कि फाइनेंस एक्ट 2022 जो है उसको 1 अक्टूबर 2022 से जो भी अमेंडमेंट फाइनेंस एक्ट 2022 में हुआ है उसको फर्स्ट अक्टूबर 2022 से आपको क्या कर दिया गया है, अप्लीकेबल कर दिया गया है। ठीक है, अब ये अप्लाइड हो जाएगा। और क्या अप्लाइड होना है ये देखिए, central goods and services tax CGST, SGST, IGST, यानी कि सबको मिला के हम बात करें तो goods and services tax GST में जो फाइनेंस एक्ट 2022 है उसमें अमेंडमेंट जो शुरू हुआ है वो 100 से शुरू हुआ है। तो इसमें इन्होंने फाइनेंस एक्ट 2022 में सेक्शन 100 से लेके 114 तक जो भी प्रोविजन है वो 1 अक्टूबर 2022 से अप्लीकेबल होने वाला है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ छोड़ा है सेक्शन 110 और सेक्शन 111 का क्लॉज सी। तो इसको समझने के लिए, इस नोटिफिकेशन को समझने के लिए हमें चलना पड़ेगा फाइनेंस एक्ट 2022 पे, 2022 पे। अब समझो, यहां पे थोड़ा सा पेशेंस से आप हमारे साथ रहिएगा कि सितंबर का महीना खत्म होगा, अब चलेगा नवंबर का महीना। देखिए, जो यहाँ पे फाइनेंस एक्ट 2022 में ओपन कर रखा हूं, यहाँ पे देखिए, यहाँ से सेक्शन 100 से शुरू हो जाता है सीजीएसटी। ठीक है, ये जो सेक्शन 100 है ये किया है अमेंडमेंट सेक्शन 16 में, जीएसटी एक्ट का सेक्शन 16 जो है उसमें अमेंडमेंट किया गया। सबसे पहला डेट जो आपके लिए है वो है सेक्शन 39। सेक्शन 39 का मतलब आपके लिए क्या है, 3B का, यही है ना। सेक्शन 39 जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो आपके लिए है कि आईटीसी जो आप क्लेम करते हो उसका डिस्कस किया गया है कि यानी कि जो अब आईटीसी जो आप क्लेम करोगे फाइनेंशियल ईयर 21-22 का, वो आप पहले क्या करते थे, सितंबर तक करते थे। सितंबर के जो आप फ़ाइल करते थे आप थ्री बी वगैरह, उसमें जाके वहाँ तक आपको मतलब आईटीसी ले लेना है, अदरवाइज़ आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अब उस चीज़ को 30 नवंबर कर दिया गया है, ठीक है। 30 नवंबर तक अगर आपका कोई भी मिसिंग आईटीसी है, कोई भी आईटीसी मिस हो गया है जो आपको नहीं दिख रहा है, वो आप यहाँ पे ले सकते हो। यानी कि ड्यू डेट जो है वो बढ़ गया, अब सितंबर से नवंबर हो गया। अब यहाँ पे देखना, एक चीज थोड़ा सा समझाता हूँ, टेक्निकल पॉइंट है, यहाँ पे समझिएगा, कोशिश करिए मेरे साथ समझने का कि जो लोग मंथली वाले हैं ना, उनके लिए ये बेनिफिशियल है। बेनिफिशियल क्या है मंथली वालों के लिए कि सपोज़ करो आपको 30 नवंबर तक, नवंबर का मतलब खाली नवंबर दे दिया, नवंबर का मतलब हो गया 30 नवंबर, यानी कि आपके पास 30 नवंबर तक टाइम दिया जा रहा है क्रेडिट, मतलब अगर कोई आपका छूट गया है आईटीसी तो उसको लेने का, ठीक है, यानी अमेंड करने का, छूटा हुआ मिसिंग को आप यूटिलाइज कर सकते हो। तो उस केस में अगर आपने अक्टूबर का GSTR3B कब फाइल करोगे, 20 नवंबर को करोगे, तो 20 नवंबर है लेकिन नवंबर पूरा दिया है टाइम, तो यानी आपके पास 30 नवंबर तक है। तो अक्टूबर का GSTR3B file करने का ड्यू डेट होता है 20 नवंबर। अब आपको क्या करना है, अगर 10 दिन लेट कर सकते हो, अगर आपका आपको लगता है कि कोई भी आईटीसी मेरा इसके इंटरेस्ट और पेनल्टी से ज्यादा वैल्यूएबल है, तो उसके लिए आप 10 दिन वेट करते हो, तो आपको सिर्फ और सिर्फ 10 दिन का इंटरेस्ट या लेट फी आपको देना पड़ेगा। लेकिन जो क्यूआरएमपी वाले हो उसका क्या होता है, सेकेंड क्वार्टर जुलाई अगस्त सितंबर। अब इस क्वार्टर का आपको हो जाएगा सितंबर वाले का मुश्किल हो जाएगा नवंबर तक वेट करना, तो क्यूआरएमपी वाले को, क्वार्टरली वाले को मंथली वाले से थोड़ा ज्यादा सा इंटरेस्ट वगैरह देना पड़ेगा, लेट फी देना पड़ेगा। तो ये पहला चीज क्लियर। नेक्स्ट जो इसमें बदलाव हुआ है, सेक्शन 102 कहता है in section 34 of GST in sub section 2 for the word September the words the thirteen day thirtieth day of November shall be substitute, यानी अमेंडमेंट कर दिया सेक्शन 34 में। सेक्शन 34 क्या कहता है, सेक्शन 34 आपको अमेंड किया है, वो कहता है डेबिट नोट और क्रेडिट नोट के बारे में। सेक्शन 34 आपका है कि अगर कोई फाइनेंशियल ईयर 21-22 का डेबिट या क्रेडिट नोट आपने इशू नहीं किया है या आपको एडजस्टमेंट करना है तो आप 30 नवंबर तक कर लीजिए, आपके पास मौका है। तो ये एक इंपॉर्टेंट डेट आपके लिए वैल्यूएबल डेट यानी कि टाइम एक्सटेंड करके दे दिया गया है, तो आप इसका बेनिफिट ले लीजिए और याद भी रखिएगा।
और ये अप्लीकेबल कब से है भैया? एक अक्टूबर से, यानी कल से। और उसके बाद नेक्स्ट जो डेट का हुआ है, देखो मैं अभी खाली डेट की चर्चा कर रहा हूँ, बाकी बहुत सारे ये प्रोविजन चेंज हुए हैं, लेकिन अभी मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ डेट का। अब जो ये प्रोविजन है सेक्शन 39 का, ये आपको प्रोविजन क्या कहता है? जीएसटीआर वन के बारे में यही कहता है। अब ये जो सेक्शन आपको कहता है जीएसटीआर वन का, ये भी कहता है सितंबर के जगह पे अब आपको आ गया नवंबर का। यहाँ पे क्या है कि अगर जीएसटीआर वन फाइनेंशियल ईयर 21-20 का जीएसटीआर वन में कोई गलती हो गई है तो अभी आपको उसको रेक्टिफिकेशन का मौका है 30 नवंबर 2022 तक करने का। तो अब आपके पास जो नवंबर का महीना है जीएसटी के व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा सा मेहनत करिए, ठीक है। नवंबर तक फटाफट कर लीजिए, जो पेंडिंग है उसको कर लीजिए। Thank you, bye bye.